पीएचडी पूरी तैयारी में है। तीन मेंबरों का तो कंफर्म्ड है अभी जाना। अगर शाम तक और दो मेंबर्स की इनविटेशन भी आ गई तो इंशाल्लाह भरपूर कोरम के साथ जाएंगे वहाँ। और उम्मीद है कि यहाँ के जो हालात हैं इस वक्त के, इकोनॉमिक, सोशल, एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल, उन पर खुलेआम चर्चा होगी। और सबसे अहम बात जो हमारा नस्बुल ऐन है, the core issue, that is restoration of 370 and 35A as on 5th August 2019, इस पर भी खुल के बात होगी, इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स वहाँ पे हैं, बड़ा ओपन डिबेट होगा। एक अच्छी पहल है प्राइम मिनिस्टर की, आइए, फ्री डिबेट है, बात करेंगे। हम लोग अपना पक्ष रखेंगे, वो भी बात करें, उनको बताएंगे कि यहाँ पर क्या खराबी हुई तब से अब तक, क्या सिचुएशन है ग्राउंड की, क्या करना है आपको, और जो हमारे जो हमारे इक्तिसादी मामलात हैं, जो हमारे इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, और जो ये उन डिसीजंस के बाद जो 2019 के बाद, पाँच अगस्त के बाद लगे हैं, उनका पूरा खाका सामने रख देंगे। और जो मैंने कहा अहम बात जो है, 370 और 35 ए के बगैर कोई काम नहीं बनेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लेना तो हर किसी गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है, बट जब एक इतनी अच्छी पहल हो रही है और चूंकि यहाँ पे एक हिस्ट्री रह चुकी है, जब ये हाई अलर्ट्स वगैरह कुछ होते हैं तो खदशा होता है कि कुछ गलत होने वाला है। हमें उम्मीद है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जो पीछे हुआ, जो चार अगस्त 2019 को हुआ। Let us hope कि that it is only a security alert और कोई इसके अलावा कोई चीज़ नहीं। Otherwise people people here are बहुत ही कंसर्न है सारे लोग, और इस चीज़ पर गवर्नमेंट के ऑफिशियल स्पोक्समैन की तरफ से कोई ना कोई बात आनी चाहिए सामने और लोगों को तसल्ली देनी चाहिए कि कोई ऐसी इशू नहीं है। अदरवाइज़ मुझे भी ये इतला आई है चारों तरफ से कि ये हाई अलर्ट का क्या मामला है, लोग डर रहे हैं, अपने घरों से बाहर नहीं जा रहे हैं। I hope this matter is taken care of. और अगर मेरी ये बात प्रधानमंत्री के कानून पर जाती है या होम मिनिस्टर पर होम मिनिस्टर के पास पहुंचती है आपकी चैनल के माध्यम से, आई I expect, और एलजी के यहाँ जाती है, we we expect कि आप इस चीज़ का समाधान करेंगे और देखेंगे कि इस इस मामले का जो जो एक इस वक्त तज़ब्ज़ुब बना हुआ है, इस तज़ब्ज़ुब को आप ठंडा कर सकते हैं।